नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Career Point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आए विज्ञान के टॉप 50 क्वेश्चन जो आने वाले सभी एग्जाम को क्रैक करने में आपकी पूरी हेल्पफुल रहने वाली है ये वीडियो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली मेरी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों आज जो क्वेश्चन मैं कराने वाला हूं वो आपके प्रीवियस ईयर से रिलेटेड रहेंगे, तो आप लोग इन क्वेश्चन को रट लीजिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूं इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों अगर आपको किसी क्वेश्चन को डाउट लेकर डाउट है तो आप लोग हमें कमेंट करिएगा, आपके सभी डाउट यहाँ पर दूर किए जाएंगे और आप कमेंट करके जरूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिएगा वीडियो को फटाफट आप लोग लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए देखते हैं आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन।
देखिए आज का पहला क्वेश्चन, नायर जनजाति का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है? तो देखिए नायर जनजाति का संबंध जो है केरल राज्य से है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, केरल। अगला क्वेश्चन देखिए, इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? देखिए इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से बेंगलुरु शहर को जाना जाता है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, बेंगलुरु शहर यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, पूर्व का पेरिस किस शहर को कहा जाता है? तो देखिए पूर्व का पेरिस जो है जयपुर को कहा जाता है और ये राजस्थान के अंदर है, ठीक है। तो राजस्थान के अंदर आता है जयपुर। देखिए जयपुर जो है राजस्थान की राजधानी भी है और इसको पूर्व का पेरिस कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा पर्यावरण के घटक के अंतर्गत आता है? देखिए पर्यावरण के घटक के अंतर्गत कौन सा है? तो देखिए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ये सभी, जैविक घटक, अजैविक घटक और ऊर्जा घटक, ये सभी जो है दोस्तों पर्यावरण घटक के अंतर्गत आते हैं। तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी यहाँ पे सही आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलिए निम्न में से कौन सा पर्यावरण के अजैविक घटक के अंतर्गत आता है? तो देखिए अजैविक घटक के अंतर्गत कौन आता है? ताप। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, टेम्परेचर जो होता है ना वो अजैविक घटक होता है पर्यावरण का। अगला क्वेश्चन देखिए, पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो देखिए पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग जो है सबसे पहले अर्नेस्ट हेकल के द्वारा किया गया था। ऑप्शन ए आपका सही होगा, अर्नेस्ट हेकल। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसने सबसे पहले पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किया था? तो देखिए पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग जो है सबसे पहले एजी टांसले के द्वारा किया गया था। ऑप्शन बी आपका सही होगा, एजी टांसले। नेक्स्ट देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र के उस घटक को जो अपना भोजन स्वयं उत्पादित करते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए जो अपना भोजन स्वयं उत्पादित करते हैं उसको क्या कहा जाता है? उत्पादक वर्ग। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, उत्पादक वर्ग यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखते हैं, चलिए पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में सीईआर किसे संदर्भित करता है? देखिए सीईआर जो होता है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? सर्टिफाइड इमिशन रिडक्शन। ठीक है, तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, सर्टिफाइड इमिशन रिडक्शन जो है सीईआर की फुल फॉर्म होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वैसे जीव जो मृत जीवों के अवशेषों से अपना जीवन यापन करते हैं, इनमें से मुख्य रूप से जीवाणु, कवक आदि आते हैं। तो देखिए किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं? जो जीवाणु होते हैं, कवक होते हैं, ये अपना भोजन जो है मृत जीवों के अवशेषों से प्राप्त करते हैं। तो इनको जो है किस वर्ग के अंतर्गत रखा गया है? तो देखिए अपघटक होते हैं, ठीक है, जो जीवाणु कवक होते हैं ये अपघटक होते हैं। ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वे प्रदूषक पदार्थ जो लंबे समय तक पर्यावरण में बने रहते हैं तथा सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटित नहीं होते क्या कहलाते हैं? तो क्या कहलाते हैं? तो देखिए निम्नीकरणीय पदार्थ और अनिम्नीकरणीय पदार्थ कहलाते हैं। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा प्रदूषण का निम्नीकरणीय प्रकार है? तो देखिए प्रदूषण का निम्नीकरणीय प्रकार कौन सा है? कपड़ा। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन वायु प्रदूषण का लक्षण है? तो वायु प्रदूषण का लक्षण देखिए, श्वसन तंत्र की बीमारी, दमा और ब्रोंकाइटिस सभी जो है वायु प्रदूषण के लक्षण हैं। तो ऑप्शन डी आपका सही होगा, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, जल में किस प्रदूषण की उपस्थिति से मीना माता की बीमारी होती है? तो देखिए किसकी वजह से? पारा की वजह से, ठीक है, पारा की उपस्थिति से मीना माता की बीमारी होती है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, जल में कैडमियम की अधिकता से कौन सी बीमारी होती है? तो देखिए कैडमियम की अधिकता से जल के अंदर जो है कैडमियम की अधिकता होती है तो उससे इटाई इटाई बीमारी हो जाती है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, जल में किस प्रदूषक की उपस्थिति के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होती है? तो देखिए किस प्रदूषक की उपस्थिति से? नाइट्रेट की, ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, नाइट्रेट। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा ई कचरा प्रदूषण का प्रभाव है? तो देखिए ई कचरा प्रदूषण का प्रभाव जल का जहरीला होना, मृदा का बंजर होना और खाद्य श्रृंखला प्रभावित होना। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। उपर्युक्त सभी जो हैं तीनों के तीनों जो है जल का जहरीला होना, मृदा का बंजर होना और खाद्य श्रृंखला प्रभावित होना, तीनों जो है ई कचरा प्रदूषण के प्रभाव हैं, ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका सही होगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो ओजोन दिवस जो है 16 सितंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन बी आपका सही होगा, 16 सितंबर। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा ध्वनि प्रदूषण का हानिकारक प्रभाव है? हानिकारक प्रभाव देखिए ध्वनि प्रदूषण का कौन सा है? उच्च रक्तचाप, माइग्रेन और अनिद्रा, सभी के सभी जो है ध्वनि प्रदूषण के हानिकारक प्रभाव हैं। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट देखिए, प्रदूषण के कारण से संपूर्ण वातावरण या पर्यावरण का ताप बढ़ना क्या कहलाता है? तो देखिए क्या कहलाता है? ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, ग्लोबल वार्मिंग यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि निम्न कारणों में से किसके कारण होती है? तो देखिए चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से किस कारण से होती है? चलिए देखिए कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि जो है देखिए जीवाश्म ईंधनों के ज़्यादा इस्तेमाल से और वनों की कटाई से, ठीक है, इन दोनों से ज़्यादातर जो है वायु वातावरण के अंदर जो है कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है, सी ओ टू की मात्रा जो है वृद्धि होती है। तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, एक और दो दोनों, ठीक है, तो ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा या किस गैस का हरित गृह प्रभाव में सहायक है? तो देखिए कौन सी गैस जो है हरित गृह प्रभाव में सहायक होती है? जलवाष्प, मीथेन और ओजोन, ये तीनों जो है दोस्तों हरित गृह प्रभाव में सहायक है। तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, अम्लीय वर्षा में जल का पीएच मान कितना होता है? अम्लीय वर्षा जो होती है देखिए उसके अंदर जल का पीएच मान कितना होता है? सात से कम, ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, सात से कम होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस गैस का योगदान अम्लीय वर्षा में है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। देखिए अम्लीय वर्षा में किस गैस का योगदान है? तो देखिए सही आंसर होगा एस ओ टू तथा N O two, option A आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वायुमंडल की किस परत में ओजोन सतह पाई जाती है? तो वायुमंडल के अंदर देखिए ओजोन सतह जो है किस परत में पाई जाती है, चलिए देखते हैं, समताप मंडल में, ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ओजोन क्षरण होता है, तो देखिए किसकी वजह से ओजोन क्षरण होता है? ओजोन छिद्र का, ओजोन छिद्र का होना, ओजोन परत का पतला होना और ओजोन मोटाई का कम होना। तो उपयुक्त सभी आपका सही हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए, वायु की कौन सी सतह पृथ्वी पर पराबैंगनी किरणों को आने से रोकती है? तो देखिए पराबैंगनी किरणों को जो है कौन सी सतह रोकती है? ओजोन, ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों जो ओजोन गैस होती है ना, इसके अंदर जो गैस होती है वो ऑक्सीजन गैस होती है। काफी बार एग्जाम के अंदर पूछा गया है कि ओजोन परत के अंदर कौन सी गैस पाई जाती है, तो ऑक्सीजन वहां पे आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? तो देखिए विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो है कहाँ पर है? तिरुवनंतपुरम के, ठीक है, और इसकी स्थापना जो है 1963 के अंदर की गई थी, उन्नीस सौ तिरसठ में तिरुवनंतपुरम के अंदर इसकी स्थापना की गई थी। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, कवकों का अध्ययन कहलाता है, कवकों का अध्ययन क्या कहलाते हैं? माइकोलॉजी। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, माइकोलॉजी यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो देखिए न्यूमिस्मेटिक, ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, न्यूमिस्मेटिक यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, सेलुलर और मॉलिक्यूलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो देखिए कहाँ पर है? हैदराबाद के अंदर। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, centre for DNA fingerprint and diagnostic अवस्थित है, तो देखिए कहाँ पर है? हैदराबाद के अंदर। Centre for DNA and fingerprinting diagnostic जो है हैदराबाद के अंदर है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसको कहा जाता है? तो देखिए किसको कहा गया है? लीनियस को। ऑप्शन डी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए, कोशिका का अध्ययन कहलाता है। तो देखिए कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? साइटोलॉजी। ऑप्शन सी आपका सही होगा, साइटोलॉजी यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन जो है स्लाइडन एवं स्वान के द्वारा किया गया था। ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो देखिए फाइकोलॉजी। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? तो देखिए कहाँ पर है? पुणे में। ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, पुणे के अंदर नेशनल केमिकल लेबोरेटरी स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ है? तो मलेरिया रिसर्च सेंटर जो है दिल्ली के अंदर है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अंगूरों का उत्पादन संबंधित है, तो देखिए किससे संबंधित है? वीटी कल्चर से। ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेत्र रोग चिकित्सक कहलाता है। तो नेत्र रोग चिकित्सक क्या कहलाते हैं? ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। ठीक है, तो ऑप्शन डी आप, सॉरी ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। नेक्स्ट देखिए, वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर है? इज्जत नगर के अंदर। ऑप्शन सी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? तो किसमें किया जाता है? ऑर्निथोलॉजी में। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो देखिए गांधीनगर के, और गांधीनगर कहाँ पर है? गुजरात के अंदर। ठीक है, गुजरात की राजधानी भी है और गांधीनगर इसकी राजधानी हो जाएगी, और प्लाज्मा अनुसंधान केंद्र जो है गांधीनगर के अंदर है। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान जो है करनाल के अंदर है, और करनाल जो है हरियाणा के अंदर है। ठीक है, तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, वायरस का अध्ययन कहलाता है, वायरस का अध्ययन क्या कहलाता है? वायरोलॉजी। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, वायरोलॉजी यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? बी ए आर सी, देखिए इसकी शॉर्ट फॉर्म होगी। ठीक है, तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है ट्रांबे में अवस्थित है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ है? तो देखिए कहाँ पर है? गुड़गांव में। ठीक है, तो अब इसका नाम बदल दिया गया है फ्रेंड्स, तो अब आपको जो है इसका नाम मिलेगा गुरुग्राम। ठीक है, और ये हरियाणा के अंदर ही है। अगला क्वेश्चन देखिए, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन कहलाता है। तो देखिए जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? पैथोलॉजी। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा कहलाती है, क्या कहलाती है? देखिए एंटोमोलॉजी। ठीक है, ऑप्शन ए आपका सही होगा, एंटोमोलॉजी यहाँ पे राइट आंसर। और आज का आखिरी क्वेश्चन देखते हैं, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग जो सबसे पहले लेमार्क एवं ट्रेविरेनस के द्वारा किया गया था। ऑप्शन बी आपका सही होगा। तो फ्रेंड्स I hope आज की वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि वो लोग भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।